हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका जस्ट फोकस आईएएस में। मेरा नाम है ललित आनंद और हमने ख़त्म कर लिया है आधुनिक भारत का इतिहास। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि हम लोग पढ़ रहे थे आधुनिक भारत का इतिहास, छुटकारा मिला उससे। खैर, मैंने आपसे, आप लोगों से पूछा था कि हमको क्या स्टार्ट करना चाहिए, तो आप में से ज़्यादातर लोगों ने कहा था कि हमें Indian art and culture start करनी चाहिए। तो चलिए आज इसको स्टार्ट करते हैं। इसके नोट्स सब तैयार हैं, यानी कि इसका जो रॉ मटेरियल है वो हमारे पास तैयार है। बस डिपेंड करेगा कि आपका रेस्पॉन्स कैसा है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना कि इसके रेस्पॉन्स के हिसाब से हम चलेंगे, जिस प्रकार से इस पर रेस्पॉन्स आएगा उसी प्रकार से इसकी वीडियोस आएंगी, ठीक है। यदि हमें लगा कि आपका रेस्पॉन्स ठीक नहीं है या हमें ये नहीं पढ़ाना चाहिए तो हम इसको बिल्कुल छोड़ देंगे, यानी कि वोटिंग के आधार पे होगा सब कुछ। यानी कि यदि आप लोगों में से जितने लोग आप देखते हैं उसमें से 50% लोग भी यदि हमें लाइक या कमेंट करके बताते हैं कि हाँ आपकी ये वीडियो ठीक है और हमें इसे कंटिन्यू करना चाहिए, तो हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और यदि आप में से जितने लोग वीडियो देखते हैं, आप लोग देखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, ये नहीं सोचते हैं कि यार लाइक करके बता दो, आप लाइक करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। कोई हमें ऐसा कोई ये तो है नहीं कि भाई ये हमारा पेशा है, हम लोग जो है इसी पे डिपेंड है, इसी से हमारी रोजी रोटी चलेगी, तो ऐसा तो कुछ है नहीं। पहली बात तो यूट्यूब कुछ देता भी नहीं है, ठीक है। खैर, मेरा मेरा कहने का मतलब बस इतना सा है, यदि आप लोग लाइक करते हैं या आप कमेंट करके बताते हैं तो अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ चलो हमें किसी के लिए कुछ करना चाहिए, हम दूसरों के काम आ रहे हैं, इससे अच्छा क्या हो सकता है, ठीक है। तो आप में से जितने लोग देखते हैं उसमें से 50% मैं बस कह रहा हूँ कि 50% लोग यदि आपको पसंद आई तो उसमें लाइक का ऑप्शन है, ठीक है। और यदि आपको पसंद नहीं आई तो उसमें तो डिसलाइक का ऑप्शन भी है। तो फिर हम देखेंगे कि यदि लाइक के ज़्यादा हैं तो हम वीडियो कंटिन्यू करेंगे, और यदि हम देखेंगे डिसलाइक के ज़्यादा हैं तो भैया समझ लो कि तुम्हें पढ़ाना नहीं आता है और हम लोग नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आपके हिसाब से चलेगा, आप जैसे आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या चाहते हैं, आगे हमें ये कंटिन्यू करनी है या नहीं करनी है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं हम इसको कैसे कैसे पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे भारतीय वास्तुकला, मूर्तिकला और मृदभांड की तरफ। हम इनको पढ़ेंगे एक एक करके, बारी बारी से करेंगे इसको अच्छे से, ठीक है। दूसरा हम करेंगे भारतीय चित्रकला, तीसरा भारतीय हस्तशिल्प हम करेंगे, चौथा फिर हम भारतीय संगीत करेंगे, फिर हम भारतीय नृत्य विधाएं देखेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे कि भारत में यूनेस्को के मूर्त विश्व विरासत स्थलों की जो सूची है उसको पढ़ेंगे। फिर हम देखेंगे साहित्य और फिर हम देखेंगे धर्म दर्शन, यानी कि जैन बौद्ध जो थे इनके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसमें मैंने कवर क्या किया है ये मैं आपको बता दूं। एक तो जो एकदम हिंदी मीडियम में प्रचलित है नितिन सिंघानिया सर की जो पुस्तक है उसको मैंने रेफरेंस के तौर पे लिया है। दूसरा स्पेक्ट्रम से मैंने कुछ अच्छे अच्छे फैक्ट उठाए हैं वो है। और तीसरा जिसका हवा मार्केट में बहुत ज़्यादा है कि तमिलनाडु बोर्ड की एनसीईआरटी जो है उससे क्वेश्चन आते हैं आर्ट एंड कल्चर में, तो मैंने उसको ही पढ़ लिया है और मैंने देख लिया है कि उसमें भी क्या काम की चीज़ें हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम चलेंगे और ये चीज़ें हैं जिनके द्वारा मैं इसको पढ़ने वाला हूँ, जो मैंने इसका मटेरियल तैयार किया है।
एक और सबसे ज़रूरी बात, इसमें मैंने कोशिश की है कि आपको एक तरह से सिनॉप्सिस की तरीके से इसको पढ़ाया जाए, ठीक है, क्योंकि शब्द तो आप अपने आप भी दे लेंगे इसको कि भाई आपको यदि लैंग्वेज देनी होगी तो आप दे लेंगे, यदि आपको किसी चीज़ का फोटो याद है तो आप लोग उसे शब्द आसानी से दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, आज पहली क्लास से देख लेते हैं हम कैसे चलते हैं आगे, ठीक है। पहली बात तो हम सबसे पहले वास्तुकला की तरफ आए हैं, भारतीय वास्तुकला, मूर्तिकला और मृदभांड की इस यूनिट में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। सबसे पहली बात कि वास्तुकला, अच्छा पिछले जब हम आधुनिक भारत पढ़ रहे थे उसमें किसी ने कहा था कि आप इंग्लिश भी थोड़ा यूज़ कर लिया करिए, तो इसमें हम इंग्लिश भी यूज़ करने की कोशिश की है। तो वास्तुकला यानी कि Architecture, ठीक, ये एक लैटिन शब्द है टेक्टन। टेक्टन का मतलब होता है निर्माता या बिल्डर, ठीक है। यानी कि वास्तुकला जो है, यदि उसकी हम बात करें तो वास्तुकला शब्द लैटिन शब्द टेक्टन से व्युत्पन्न है और जिसका अर्थ होता है निर्माता या बिल्डर, ठीक है। जब आदिकालीन मनुष्य ने क्या किया, अपने आश्रय का निर्माण करना प्रारंभ कर दिया, तो वहीं से क्या हुआ, वास्तुकला विज्ञान का जन्म हो गया, ठीक है। वहीं दूसरी ओर यदि मूर्तिकला की बात करें यानी कि Sculpture की बात करें तो Sculpture शब्द जो है ये प्रोटो इंडो यूरोपीय मूल का केल से लिया गया है, ठीक है। प्रोटो इंडो यूरोपीय शब्द जो है केल, उससे लिया गया है, जिसका अर्थ होता है काटना या फाड़ना, ठीक है। यदि एक लाइन में पूछा जाए कि मूर्तियां क्या होती हैं तो आप बताएंगे मूर्तियां कला की लघु रचनाएं होती हैं, ठीक। अब हम देखते हैं कि वास्तुकला और मूर्तिकला में अंतर क्या है, कि भाई वास्तुकला और मूर्तिकला में अंतर क्या होता है दोनों में। तो अंतर देखेंगे हम, एक तरफ वास्तुकला लेते हैं, एक तरफ मूर्तिकला लेते हैं और अंतर के बिंदु में बताता चलता हूं आपको। यदि पहला बिंदु हम देखें कि आकार और विस्तार के तौर पे देखें यदि, तो भवनों के निर्माण या डिजाइन को, ठीक है, मतलब वास्तुकला क्या कहता है, वास्तुकला भवनों के डिजाइन और निर्माण को संदर्भित करता है। जबकि जो मूर्ति कला है, मूर्ति कला क्या बताता है, कला की अपेक्षाकृत थ्री डी रचनाएं यानी कि त्रिआयामी रचनाएं जो होती हैं वो मूर्ति कला में आती हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट यदि लें कि प्रयुक्त सामग्री क्या होती है, तो वास्तुकला में क्या सामान्यतः पत्थर हुआ, ठीक, लकड़ी, रेत, कांच, धातु, इन प्रकार की जो विभिन्न सामग्री हैं इनके मिश्रण से इसको बनाते हैं वास्तुकला में, ठीक है। जबकि जो मूर्ति कला है, मूर्ति कला में सामान्यतः एक ही प्रकार की सामग्री प्रयोग में लाई जाती है, उसमें मिश्रण नहीं लाया जाता, ठीक है। चाहे आप उसको पत्थर से बना लीजिए, कांच से बना लीजिए, लकड़ी से बना लीजिए, ठीक है। अगली यदि सिद्धांत एक अंतर का बिंदु लें तो वास्तुकला में क्या होता है, अभियांत्रिकी और अभियांत्रिकी गणित के अध्ययन का समावेश होता है, यानी कि उसमें सटीक मापन की जरूरत होती है। जबकि मूर्तिकला में क्या है, यदि आप किसी का चेहरा बना रहे थे और आपसे नाक लंबी बन गई तो लंबी बन गई तो लंबी नाक वाली मूर्ति हो गई, आंखें आपसे लंबी बन गई तो आंखें लंबी वाली मूर्ति हो गई। तो इसमें क्या है कि ये एक तरह से कल्पना से बनती है, इसमें सटीक मापन की जरूरत नहीं है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने पढ़ लिए अंतर। अब हम देखेंगे हम चलेंगे कैसे कैसे। तो पहले देखिए प्राचीन भारत में हड़प्पा कला, मौर्यकालीन कला, फिर मौर्योत्तर कला, गुप्तकालीन कला और दक्षिण भारतीय कला। ये हम प्राचीन भारत की कला संस्कृति में देखेंगे। फिर हम मध्यकालीन में जाएँगे तो दिल्ली सल्तनत और मुगलकालीन। ठीक, आधुनिक भारत में जब हम आएँगे तो इंडो गोथिक शैली देखेंगे और नव रोमन शैली देखेंगे। ठीक है, तो बात कर लेते हैं हम हड़प्पाई कला और वास्तुकला की। ठीक है, तो तीसरी शताब्दी के मतलब तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में क्या हुआ, सिंधु नदी के तट पर जो सभ्यता विकसित हुई उसे कुछ लोग कहते हैं हड़प्पा सभ्यता, कुछ कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। जो आपको कहना है आप लोग उसको कह लीजिए, इसको सामान्यतः दोनों रूपों में जाना जाता है। ठीक है, इसकी विशेषता क्या थी? इसकी विशेषता थी कि ये जीवंत कल्पना और कलात्मक संवेदनशीलता इस सभ्यता की विशिष्टता थी, विशेषता थी एक। ठीक है, ठीक, आगे अब हड़प्पा सभ्यता की वास्तुकला की तरफ चलते हैं। ठीक है, आपको याद रखना इनकी विशिष्टता क्या थी कि जीवंत कल्पना और कलात्मक संवेदनशीलता। ठीक है, हम आते हैं हड़प्पा सभ्यता की वास्तुकला की तरफ। तो एक तो चीज आपको ये याद रखनी है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में क्या थे, आयताकार ग्रिड पैटर्न पर सड़कें बनी हुई थी। ये आयताकार ग्रिड पैटर्न क्या है, जैसे मैंने यहाँ पे चित्र दिया हुआ है ये, यानी कि जो सड़कें हैं जैसे यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ठीक है, नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, ये क्या थी, बड़ी बड़ी सड़कें थी और एक दूसरे को ये नब्बे डिग्री पे काटती थी। ठीक है, ऐसा नहीं था कि केवल बड़ी सड़कें थी, छोटी सड़कें भी थी, लेकिन वो छोटी सड़कें क्या थी, केवल घरों को जोड़ने के लिए या अपार्टमेंट जो थे यानी कि बहुमंजिला इमारतें जो हुई उनको जोड़ने के लिए छोटी सड़कों का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, जब हड़प्पा सभ्यता का उत्खनन हुआ तो वहां से तीन प्रकार के भवन जो है मिले हैं। एक होते हैं निवास गृह, एक सार्वजनिक भवन और एक है सार्वजनिक स्नानागार। ठीक है, जो ये सार्वजनिक स्नानागार है इनका निर्माण होता था पक्की मिट्टी की ईंटों से। ठीक है, और उनको जोड़ा कैसे जाता था, उनको जोड़ा जाता था जिप्सम और गारे से। जिप्सम और गारा मिलाया, उनको जोड़ दिया। ठीक है, अब इसमें जो ये संरचना प्राप्त हुई है हमें, उसमें दो प्रकार के मतलब नगर जो है वो दो भागों में विभाजित था। एक होता था गढ़, यानी कि ये, यानी कि जो ऊंचे पे होता था, और दूसरा होता था निचला स्थान। ठीक है, ये आपको चित्र दिखाई दे रहा होगा कि मैंने गढ़ को ऐसे बना दिया है, गढ़ ऊंचा और एक ही नीचा, यानी कि ये हो गया गढ़ और ये है निचला नगर, यानी कि नीचे वाला स्थान। ठीक है, तो अब यहाँ पे जो है गढ़, इसको गढ़ या गढ़ी भी कहते थे। यहाँ पे मेनली क्या था, ऊंचे पे कौन लोग रहेंगे, ऊंचे लोग रहेंगे, यानी कि शासक और अभिजात वर्ग जो था वो गढ़ में रहता था। ठीक है, और यहाँ गढ़ में क्या बनते थे, यानी विशाल आयाम वाले भवन बनते थे।
ठीक है, जैसे अन्नागार बन गई, मतलब जहाँ पे अपना खाने का सामान रखते थे, या प्रशासनिक भवन बन गए, या स्तंभों वाले हॉल बन गए। ठीक है, इनकी विशेषता ये थी, जैसे अब अन्नगार पर मानिए गेहूँ किसी को भरना हो, मान लीजिए कि एग्जाम्पल लीजिए गेहूँ भरना है किसी कमरे में, तो अब वहाँ पे क्या होना चाहिए कि वहाँ पे वायु संचार जो है अच्छा सा होना चाहिए। ठीक है, तो इन लोगों की विशेषता ये थी कि इन्होंने जो अन्नागार बनाए थे वो बुद्धिमत्ता के साथ सामरिक वायु संचार वाहिकाओं और ऊँचे चबूतरों के साथ डिजाइन किए गए थे। ठीक है, कि वहाँ पे हवा जो है आसानी से आती जाती रहे, ठीक है, जिससे वो खराब ना हो। ठीक है, मतलब कीटों से भी उनकी रक्षा हो जाती थी और वो सेफ रहते थे। ठीक है, अब ये जो निचले स्थान वाले हैं यानी कि निचला नगर, तो यहाँ पे कौन श्रमिक वर्ग यहाँ पे रहता था। ठीक है, अब इन श्रमिक वर्ग जो था इसके अपने निजी कुएँ होते थे, स्नानागार होते थे। ठीक है, अब यहाँ एक कक्षीय भवन होते थे मुख्यतः, यानी कि नब्बे परसेंट मानिए आप कि यहाँ पे एक कक्षीय भवन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक कक्षीय, केवल एक कक्षीय भवन है, ऐसा भी जहाँ सीढ़ियां प्राप्त हुई हैं। अब ऐसा तो नहीं होगा कि कोई एक कक्षीय भवन में सीढ़ियां बनवाएगा, तो यानी कि ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जिन घरों से सीढ़ियां मिली हैं यानी कि वो दो मंजिला भवन थे। ठीक है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़। अब देखते हैं इनकी जो जल निकासी थी, उन्नत जल निकासी व्यवस्था थी। ठीक है, ढकी हुई नालियां होती थी कि भाई किसी को कोई बीमारी ना हो जाए, और जो ये नालियां थी ये हर घर से जुड़ी हुई थी और ढकी हुई थी और फिर जाके किसी नाले में खुल जाती थी। ठीक है, अब चलते हैं कि यहाँ से मोहरें कैसी प्राप्त हुई हैं। तो मोहरें यहाँ से हर प्रकार की मोहरें प्राप्त हुई है, माने कि वर्गाकार भी है, त्रिकोण भी है, आयताकार भी है और तुम्हारी गोल ये वर्गाकार भी है। ठीक है, वृत्ताकार सॉरी। ठीक है, लेकिन यदि इनमें बात की जाए कि सबसे ज्यादा कौन सी मिली है, तो सबसे ज्यादा आपको वर्गाकार मिली है। ठीक है, ये साइन मैंने इसलिए बड़ा बनाया है। ठीक, अब ये बनती कैसे थी, तो जो मोहरें बनती थी वो नदी तल में पाया जाता था मुलायम पत्थर स्टेटाइट, सबसे ज्यादा मोहरें उससे बनी हुई है, ये साइन है सर्वाधिक का। ठीक है, तो सर्वाधिक मोहरें एक तो पाई गई हैं वर्गाकार वाली। ठीक है, दूसरा सबसे ज्यादा बनी किससे है, जो नदी तल में मुलायम पत्थर पाया जाता था स्टेटाइट, उससे बनी है। ठीक है, बाकी अगेट से भी कुछ बनी है, चर्ट, तांबा, कांचा या फाइंस जिसको कहते हैं, टेराकोटा से भी बनी है, तांबे, सोने, हाथी दांत की भी मोहरें मिली हैं। ठीक है, अब मोहरों पर जो लिपि थी वो चित्राक्षर थी, यानी कि पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट थी। अब पिक्टोग्राफिक थी तो वो पढ़ी नहीं गई है अभी तक। ठीक है, दूसरा उस पर लिखते कैसे थे, लिखते थे दाईं से बाईं ओर। ठीक है, अब उन पे जो आकृतियां थी, यानी मोहरों पे जो आकृतियां थी वो पांच पशु आकृतियां सर्वाधिक मिली हैं। पांच पशुओं की आकृतियां, जैसे एक है कुबड़ वाला बैल, ये कुबड़ का साइन है। ठीक है, कुबड़ वाले बैल की मिली है, गेंडा मिला है, बाघ मिला है, हाथी मिला है, भैंस और बकरी मिले हैं। हाँ, इंपॉर्टेंट बात यह है याद रखने वाली कि गाय का चित्र नहीं मिला है।
ठीक है, ये चीजें आपको याद रखने वाली हैं। वहीं जब हमने मोहरों की बात की तो उसमें मोहरे देखिए आपने अगेट, चर्ट, तांबा, कांचा, टेराकोटा, तांबा, सोना, हाथी दांत, इससे बनी है। यहाँ पे आपको याद रखना है कि लोहे की बनी हुई नहीं मिली है। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक, दूसरी बात, एक छेद वाली मोहरें भी मिली हैं। ठीक है, इनको क्या करते थे, जैसे कोई मरा, कोई लाश है, तो ये क्या करते थे, शव के साथ में ताबीज रख देते थे। शव के साथ में ताबीज रख दिया तो इससे एक चीज समझ में आई कि ये लोग अंधविश्वास, तो अंधविश्वासी थे ये लोग भी। ठीक है, यानी कि भूत प्रेत को ये लोग मानते थे। ठीक है, अब कुछ जो मोहरे हैं उन पे गणितीय आकृति भी प्राप्त हुई है। अब गणितीय आकृति है यानी कि उसका उद्देश्य क्या था, उसका उद्देश्य है मोहर का शैक्षणिक उद्देश्य है उसका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब एक एग्जाम्पल है ये पशुपति की मोहर। ठीक, अब इसमें जो चित्र बनाया है सारी बातें आप उसी से डराइव कर सकते हैं कि भाई एक व्यक्ति है, पालथी मार के बैठा है, सिर पे तीन सींग वाला मुकुट है, उसके एक तरफ हाथी और बाघ हैं, एक तरफ गेंडा और भैंस हैं, नीचे दो हिरण हैं। ठीक है, तो अब आप यहाँ से डराइव कर सकते हैं कि ये जो ये मिली है मोहनजोदारो से, ठीक है, मोहनजोदड़ो से मिली है। तो ये मोहर जो है इसमें पालथी मारकर एक मानव बैठा है, देवता मान लीजिए उसको, इसको पशुपति कहते हैं ये लोग। ठीक है, पशुपति की मोहर कहा जाता है इसे। तो इसमें क्या है, इस आकृति ने तीन सींग वाला मुकुट पहना है और चारों ओर पशुओं से घिरा हुआ है। ठीक है, जिसमें एक ओर उनके हाथी और बाघ हैं, दूसरी ओर उनके गेंडा और भैंस हैं, और पालथी मार के बैठे हैं, नीचे दो हिरण हैं उनके। ठीक है, तो ये इतना सारा लिखने की बजाय एक चित्र बना दिया, उससे आपको चीजें समझ में आ जाएँगी। ठीक है, अगला एक कांस्य मूर्तियां। तो आपको याद रखना है कि हड़प्पा सभ्यता में कांस्य की ढलाई बहुत ज्यादा होती थी। ठीक है, जो कांस्य मूर्तियां बनती थी वो बनती थी लुप्त मोम तकनीक से। ठीक है, लोस्ट वैक्स तकनीक जो थी उससे बनती थी। ये क्या होती थी कि इस तकनीक में क्या किया जाता था, मोम की मूर्ति बनाई पहले एक, ठीक है, और फिर उस मूर्ति पे क्या किया, गीली मिट्टी का लेप कर दिया। ठीक है, और फिर उसे सूखने दिया। अब गीली मिट्टी का लेप कर दिया, फिर उसे सूखने दिया, फिर उसके बाद क्या किया कि उसको गर्म किया। जब गर्म करेंगे तो उसके अंदर जो मोम है वो पिघल जाएगा। तो फिर एक तरफ क्या किया, उस मूर्ति में एक तरफ छोटा सा छेद कर दिया और वहाँ से सारा मोम क्या किया, बाहर निकाल दिया। ठीक है, अब जो वो खोखला सांचा बचा उसके अंदर वो धातु डाल दी, यानी कि जैसे कांस्य की मूर्ति बनाई तो उसके अंदर वो पिघला हुआ कांसा डाल दिया। ठीक है, फिर जब वो धातु ठंडी हो गई, जब वो जम गई तो क्या किया, मिट्टी का जो लेप था उसको हटा दिया गया। ठीक है, तो इससे क्या हुआ, जो आकृति थी मोम की वो तो मोम तो गायब हो गई और कांस्य की एक मूर्ति बनके सामने आ गई। ठीक है, कांस्य की विश्व में सबसे पुरानी मूर्ति जो है एक नर्तकी की मूर्ति मिली है।
ठीक है, ये विश्व की सबसे पुरानी मूर्ति है और इसकी जो हाइट है टोटल वो चार इंच की है, ये चार इंच की मूर्ति है। ठीक है, अब इस मूर्ति के बारे में आप देख सकते हैं कि ये भी मोहनजोदड़ो से मिली है, ये भी मोहनजोदड़ो से मिली है। ठीक है, तो इस चित्र से आप समझिए कि उसका एक हाथ चूड़ियों से भरा हुआ है, दूसरे हाथ में भी कंगन है और ताबीज है। ठीक है, कुछ पहना नहीं है, नग्न महिला है। एक हाथ उसने अपने इधर रख रखा है दाहिने, मतलब एक हाथ उसने अपने कूल्हे पर रखा हुआ है। तो ये जो मुद्रा है ये हुई त्रिभंग मुद्रा। ठीक है, यानी कि नृत्य की त्रिभंग मुद्रा में ये खड़ी है। ठीक है, ये सबसे पुरानी मूर्ति है विश्व में कांसे की। अब बात करते हैं टेराकोटा की। टेराकोटा यानी कि पक्की मिट्टी से जो बनती थी, ठीक है, इनकी संख्या कम है और ये भद्दी होती थी देखने में। ठीक है, ये सबसे ज्यादा मिली है गुजरात और कालीबंगा में सबसे ज्यादा मिली है। इनकी जो मुख्य आकृतियां हैं क्या भाई, खिलौने बने हैं टेराकोटा से, पशु मूर्ति बनी है, लघु गाड़ी बनी है और उनके पहिए बने हैं। ठीक, उदाहरण के तौर पर मातृदेवी और सींग वाले देवता का मुखौटा टेराकोटा से बना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं मृदभांड। अब इनके जो मृदभांड थे, पहली बात कि सर्वाधिक जो है चाक पर बने हैं। ठीक है, दूसरी बात दो प्रकार के मृदभांड मिले, एक चित्रित हैं, एक सादे हैं। ठीक है, जो चित्रित हैं वो लाल और काले से बने हैं, यानी कि लाल और काले रंग है उनपे, जिसमें क्या होता था कि लाल रंग की तो पृष्ठभूमि है, लाल रंग से पहले जैसे मानिए ये एक मृदभांड है, ठीक है, तो इसको पहले पूरे को लाल रंग से इन्होंने लेप दिया और फिर काले से क्या किया, उस पर डिजाइन बना दिया। ठीक है, काले रंग से उस पर डिजाइन बना दिया। अब डिजाइन कैसे बना सकते हैं, ये वृक्ष बना सकते हैं, पशु पक्षी बना सकते हैं, या ज्यामितीय आकृति कोई बना सकते हैं। इनके अपने अपने अलग अलग विषय थे। ठीक है, जो सादे मृदभा-, मृदभांड होते थे उनका प्रयोग ये करते थे अनाज और पानी के भंडारण में। ठीक, अब बात करते हैं आभूषण की। तो पहली बात आभूषण, ये साइन देखिए आप, मेल फीमेल दोनों पहनते थे, ऐसा नहीं था कि केवल महिलाएं ही जो है वो पहनेंगी। ठीक है, कि आभूषण केवल महिलाएं पहनेंगी, मेल फीमेल दोनों आभूषण पहनते थे। हाँ, कुछ चीज ऐसी हो सकती है कि मानिए जैसे चूड़ियां हुई या पायल हुई, वे केवल महिलाएं पहनेंगी, ये तो कॉमन सेंस ही बात है। ठीक है, बाकी जो गले में अपने माला ताला थी वो उनके पुरुष भी पहनते थे, महिलाएं भी पहनती थी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये आभूषण जो है इनके साक्ष्य मिले हैं चन्हुदड़ो और लोथल से। ठीक है, अब ये बनते किसके थे? ये मूल्यवान धातुओं के बनते थे, रत्नों के बनते थे, मिट्टी के भी बनते थे और हड्डी के भी बनते थे। ठीक है, कॉर्नलियल, नीलम, क्वार्ट और स्टेटाइट के जो मनके थे यानी कि जो आभूषण थे वो प्रसिद्ध थे।
ठीक है, कपड़ों के लिए ये लोग ऊन का प्रयोग करते थे। तकवे और घिरनी जो बनती थी, तकवा और घिरनी जो बनती थी, वो कांचाब और मिट्टी की बनती थी। ठीक है, यदि एक बात यहाँ मृदभांड में आप ले लीजिए, मृदभांड एक तो हो गया चित्रित, एक हो गया सादा, एक और मतलब उसको गिना नहीं जाता लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए, एक और होता था तीसरा, उसमें होते थे छोटे छोटे पात्र, यानी कि उनमें क्या होता था, छेद होते थे, बहुत छोटे छोटे होते थे, तो उनको कहते थे छिद्रित मृदभांड, क्योंकि उनमें छेद होता था। ठीक है, संभवतः जो इनका प्रयोग किया जाता था वो मानिए कि इनको शाम को बैठ के जाम लगाने हैं अपने दो दो। ठीक है, तो ये लोग क्या करते थे मुख्यतः मेरे हिसाब से, और जो किताब में दिया है वो भी यही है कि शराब टपकाने के लिए उनका प्रयोग किया जाता था। ठीक है, शराब हर युग में व्यक्ति के साथ साथ रही है, खैर सब पीते थे तो वो लोग भी काहे पीछे रहते। खैर तो मानिए उसमें यहाँ पे थोड़ा सा छेद है और उसमें शराब भर दी और उसके नीचे अपना बैठ गए हैं, जब मन करे तो ऊपर को मुंह किया और टपका लिया, या अपने हाथ में उठाया और उसको उठा के पी लिया। ठीक है, तो ये हमने देख लिया। अब जब हम बात करेंगे अगली वीडियो में, अगली वीडियो इसके रेस्पॉन्स के हिसाब से अगली वीडियो आएगी, और अगली वीडियो में हम बात करेंगे मौर्य कला और स्थापत्य कला की। ठीक है, तो अब बस अब अपना रेस्पॉन्स देना है आपको, मेरा काम हुआ, अब आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको क्या करना है। ठीक है, आपके रेस्पॉन्स के हिसाब से आगे वीडियो आएगी, तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.